नमस्कार दोस्तूं एक बाफे शे आपका हादिक स्वागत थे हमारे यूट्यूब चेनल दुनिया सपनों की और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जिस सपने के बारे में वो सपना है यदि आप सपने में पहाड देखते हैं तो इसका क्या अर्थ होता है दोस्तों अकसर आप सपने में पहाड़ों को तस्वीरों में देखते हैं, टीवी पे भी देखते होंगे, लेकिन यदि आप सपने में पहाड़ देखते हैं, तो इसका क्या मतलब होता है? ये सपना आपको कोई संकेत देता है या फिर नहीं ये सपना आपके लिए सुब संकेत है या फिर असुब कैसे जानेंगे तो आईए दोस्तों जानते हैं सपने में पहार देखना इसका क्या अर्थ होता है दोस्तों सपने में पहाड देखना एक सुप संकेद माना जाता है यदि आप सपने में पहाड देखते हैं तो इसका अर्थ है कि आप अपने सत्रों पे विजय प्राप्त करेंगे आपके सत्रों परास्त होंगे और आपकी विजय होगी और येदि आप सपने में पहार पे चड़ते हुए देखते हैं तो इसका अर्थ है कि आपके मान सम्मान में व्रध्धी होगी आपको मान सम्मान की प्राप्ती होगी और आपको धनका भी लाब होगा और आप उन्नत करेंगे आपको आपके कार्यों में शफलता प्राप्थ होगी सपना आपके जीवन में उन्नती की ओर इशारा करता है लेकिन दोस्तों यदि आप सपने में पहार को हिलते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपके आने वाले समय में किसी विमारी का प्रकोप हो सकता है और यदि आप सपने में ये देखते हैं कि आप खुद को पहार से उतरते हुए देखते हैं तो ये सपना भी एक असुप सपना माना जाता है इसका मतलब है कि आपको आपके व्यापार में शी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है आर्थिक समस्याइं आ सकती हैं तो दोस्तों मैं उमीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक कर दीजी और साथ ही मेरे चैनल पे यदि पहली बारा हैं तो सब्सक्राइब भी कर लिजी और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि वीडियो क नोटिफिकेशन आपको मिल सके नमस्कार दोस्तों